नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त हाजिर हूँ फिर एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। दोस्तों, आज हम एक ऐसी दिव्य और चमत्कारिक जड़ी बूटी के बारे में बात करेंगे जो संतान प्राप्ति की इच्छा को पूर्ण करती है। सालों गुजर जाने के बाद भी जिन महिलाओं को संतान प्राप्ति नहीं होती, ऐसी महिलाओं के लिए प्रकृति की ये अनमोल then है। जी हाँ दोस्तों, जिन लोगों को संतान प्राप्ति नहीं हो रही है, ऐसे लोगों के लिए ये जड़ी बूटी एक वरदान के रूप में है। इस दिव्य और चमत्कारिक जड़ी बूटी का नाम है लक्ष्मणा। लक्ष्मणा एक ऐसी जड़ी बूटी है जिस पर सफ़ेद रंग के पुष्प लगते हैं और ये कंटकारी की ही एक प्रजाति है। प्रकृति के खजाने में ऐसी ऐसी चमत्कारिक जड़ी बूटियाँ हैं जो मनुष्य जीवन की हर बाधाओं को दूर करती है। ज़रूरत है धैर्य रखने की और ऐसी चमत्कारिक जड़ी बूटियों की जानकारी की। हमारा मकसद है कि ऐसी दिव्य और चमत्कारी अनमोल जड़ी बूटियों को आपके समक्ष लाना और इसकी सही पहचान कराना और इसके गुण और फायदे के बारे में आपको बताना। दोस्तों, जड़ी बूटियों की ऐसी जानकारी में आपको इंटरेस्ट हो तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल घंटा दबाएँ और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, जिससे हमारे हर नई वीडियो की जानकारी आप तक जल्दी से पहुंच सके, क्योंकि ऐसी जानकारी हमारे चैनल पर रोज़ आती रहती है। तो दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं सफ़ेद फूल वाली कंटकारी के दिव्य गुण और फायदे के बारे में। कटेरी यूँ तो भारत के सभी क्षेत्रों में आपको आसानी से देखने को मिल जाती है, लेकिन कटेरी के दो भेद हैं फूलों के रंग भेद से, एक बैंगनी फूल वाली और दूसरी सफ़ेद फूल वाली कटेरी। दोस्तों, ये जड़ी बूटी आपके आंगन में हो सकती है, आपके आसपास में हो सकती है, खेत खलिहान में हो सकती है या सड़क के किनारों पर भी हो सकती है। ज़रूरत है इसके गुणों के जानने की, इसकी पहचान करने की। बैंगनी या नीले फूल वाले कंटकारी आपको भारत के सभी स्थानों पर देखने को आसानी से मिल जाएगी, लेकिन उसकी दूसरी प्रजाति सफ़ेद फूल वाले कंटकारी इतनी सुलभता से देखने को नहीं मिलती, क्योंकि ये प्रजाति दुर्लभ हो गई है। आज ये विलुप्ति के कगार पर खड़ी है। दोस्तों, सफ़ेद फूल वाले इस दुर्लभ कंटकारी को लक्ष्मणा भी कहा जाता है, क्योंकि ये दिव्य और चमत्कारी महा औषधि लक्ष्मणा उन स्त्रियों के लिए एक वरदान है जिनको पुत्र की प्राप्ति नहीं होती, संतान प्राप्ति नहीं हो पाती। ये सालों पुराना बांझपन दूर करती है, इसलिए कुछ विद्वान इसे लक्ष्मणा मानते हैं, लेकिन लक्ष्मणा एक भिन्न पौधा होता है।
सुनी गोद को भरने के अलावा भी इसका एक और दिव्य गुण है। इस महाऔषधि से पारद की भस्म शीघ्र बन जाती है, इसलिए कई कीमियागर भी इस बूटी को खोजते हैं। इस जड़ी बूटी में कई ऐसे रहस्यमय गुण हैं। शास्त्रों में ये भी कहा जाता है कि ये पारद को चांदी में बदल सकती है। इस दिव्य जड़ी बूटी को हिंदी में कंटकारी, कटेरी, भटकैया आदि नामों से जाना जाता है। इसका संस्कृत नाम कंटकारी, दुष्पर्शा, क्षुद्रा, व्याध्री और कंटकिनी है। इस बूटी का अंग्रेजी नाम है येलो बेरिड नाइटशेड और वैज्ञानिक नाम है लेसलोकार्पम। कंटकारी का पौधा झाड़ी के रूप में होता है और पूरा कांटों से भरा होता है। यहाँ तक कि इसके पत्तों पर भी सर्वत्र कांटे होते हैं। ये कांटे भी एक इंच तक लंबे होते हैं। ये पौधा भारत के गर्म प्रदेशों में ज़्यादातर खरपतवार के रूप में पाया जाता है और ये सड़क के किनारों पर भी देखने को मिल जाता है। ये पौधा पूरे वर्ष भर रहता है, यानी बहुवर्षायु होता है। इस पर चमकीले हरे रंग के पत्र होते हैं और इसके पत्तों पर भी एक से दो सेंटीमीटर तक लंबे कांटे होते हैं। इस पर सफ़ेद रंग के फूल लगते हैं। फूलों के बाद गोल आकार वाले सुपारी जितने बड़े फल लगते हैं और इसमें अनेक बीज होते हैं। दोस्तों, कटेरी की प्रकृति गर्म होती है, इसलिए ये स्वेद जनन तथा कफवात को मिटाती है। ये तीखी, कड़वी, उष्ण और दीपन होती है। ये मंदाग्नि को मिटाती है और पित्त को दूर करती है। ये तीक्ष्ण होने से पेट की कृमि दूर करती है तथा मूत्रल भी होती है। ये ज्वर को दूर करती है और मूत्राशय की पथरी दूर करती है। दोस्तों, वैसे तो ये अनेक बीमारियों को दूर करती है, लेकिन आज की वीडियो में हम इसके विशेष गुण और फायदे की आपको जानकारी देंगे। ये कंटकारी कई प्रकार के औषधीय गुणों से भरपूर होती है और कई बीमारियों को खत्म भी करती है। इसमें ऐसे कई रहस्य भी छुपे हैं जो हम नहीं जान सकते, लेकिन आज हम बांझपन को दूर करने के इसके विशेष फायदे और गुण के बारे में बात करेंगे। इस पौधे का गुणधर्म गर्भस्थापक होता है। तो आइए हम जानते हैं कि बांझपन को दूर करने के लिए इसका उपयोग किस प्रकार से किया जाता है। जिन स्त्रियों की गोद सुनी हो और संतान प्राप्ति में बाधा आ रही हो, तो ऐसी स्त्रियों को गर्भधारण हेतु सफ़ेद कंटकारी का प्रयोग बहुत लाभकारी होता है। इसके लिए मासिक धर्म के पश्चात स्नान करके शुद्ध होकर इस महा औषधि की जड़ को पुष्य नक्षत्र के दिन लाकर छोटी कन्या के हाथ से पिछवाना है, फिर गाय के दूध के साथ मिलाकर पिलाना है। इस प्रयोग से अवश्य ही गर्भधारण हो जाता है। इस प्रयोग को करने से संतान प्राप्ति की इच्छा रखने वाली स्त्री को अवश्य ही गर्भधारण हो जाता है। तो दोस्तों, ये थी आज की महत्वपूर्ण जानकारी। वीडियो पसंद आने पर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नई जानकारी के साथ।